ग्रहम अंत्राले द्वारा 1 मई 2020 को लॉक्डाउन 3.0 को 14 दिन के लिए बढ़ाते हुए नई गाइडाइन्स जारी की गई हैं जो की 4 मई 2020 से लागू होंगी रिस्ट प्रोफाइल के अधार पर जिलो को रेड, ग्रीन और और औरेंज जोन्स में बटा गया है ग्रीन जोन्स में वो जिले होंगे जिन में अब तक एक भी कनफर्म्ट केस नहीं मिला है या फिर पिछले 21 दिनों में एक भी कनफर्म्ट केस नहीं आया है red zone या hot spot जिले वो जिले होंगे जिन जिलो में confirmed cases की संख्या बढ़ती जा रही है या उनकी collective cases की संख्या के आधार पर उनके testing और surveillance feedback के आधार पर जिनने ministry of health और government of India द्वारा red जिला घोशित किया जाएगा औरेंज जोन में वो जिले होंगे जो नहीं red zone में होंगे नहीं green zone में आते होंगे वो जिले औरेंज जोन में आएंगे ministry of health, red zone, orange zone और green zone जिलो की सूची और उनसे जोड़ी सूचना है प्रदेश और केंदर शासित प्रदेशों को सापता ही किया उससे जल्दी जो भी required हो उसके आधार पर देगा पूरे देश में ये सुविधाय चार माईं 2020 से भी अगले दो हफ्तों के लिए बंद रहेंगी सभी domestic और international air flights जैसे कि पुराने तोर पे domestic और international travels बंद था अब केवल medical services और air ambulance और सुरक्षा दरश्टी से महत्पूर्ण जो होंगे या फिर ग्रह मंत्राले द्वारा अनुमती प्राप्त flights ही travel कर सकेगी सभी प्रकार की train सुविधा इसमें भी सुरक्षा जरूरतों को लेकर के जो train चलेंगी केवल वही train चलेंगी या फिर ग्रह मंत्राले द्वारा अनुमती प्राप्त जो train होंगी वही train चलेंगी अंतरराज बस services इसमें भी एक राज़ से दूसरे राज़ी में किसी तरीके से भी परिवहन सुविधा नहीं मिलेगी सिवाए ग्रह मंत्राले द्वारा अनुमती प्राप्त बस ही एक राज़ी से दूसरे राज़ियों में जा सकेगी मैट्रो सर्विस पूरी तरीके से बंद रहेंगी व्यक्तिगत अंतर राज्जी यात्रा एक व्यक्ति किसी राज्ज से दूसरे राज्जी में नहीं जा सकेगा अगर वो जाता है तो उसके पीछे कुछ मेडिकल कारण होने चाहिए या फिर ग्र्यम अंतराल द्वारा उसको अनुमती प्राप्त होने चाहिए सभी प्रकार के स्कूल, कॉलेजस, एजुकेशनल, ट्रेनिंग, कोचिंग संस्थाए पूर्ट तुरोप से बंद रहेंगी केवल ऑनलाइन और डिस्टेंस लर्निंग चालू रहेंगी हॉस्पिटेलिटी सर्विस पूरी तरीके से बंद रहेंगे केवल जो फसे हुए लोग हैं और टूरिस्ट लोग हैं उन लोगों के लिए ही लौज की सुविधा उपलब्द रहेंगी सिनेमा हॉल्स, शॉपिंग मॉल्स, जिम, स्पॉर्ट कॉंप्लेक्स, स्वीमिंग पूल्स, इंटर्टेन्मेंट पार्क, थेटर्स, बार और ऑडिटोरियम आधी पूरी तरीके से बंद रहेंगे सभी सामाजिक, राजनेतिक, सांस्कृतिक एवं धार्मिक कार्य पूरी तरीके से बंद रहेंगे सभी धार्मिक जगा, पूजा, इबादत की जगा, जनता के लिए पूरी तरीके से बंद रहेंगी धार्मिक अनिस्ठान जहां पर भीड होने की संभाव ना हो वो कारिक्रम पूरी तरीके से प्रतिबंदित रहेंगे ग्रह मंत्राले द्वारा सुरक्षा के लिए कुछ मानक तै किये गए हैं ये मानक इस तरीके से होंगे कि शाम को साथ बज़े से लेकर के सुबह साथ बज़े तर बिना किसी जरूरी काम से कोई भी बहर से बाहर नहीं निकलेगा बाहर निकलने में पूरी तरीके से पाबंदी होगी इसके अलावा 65 साल के बुज़ुर्ग, 10 साल से कम उमर के बच्चे, गरवती महिलाओं को सला दी जिगा रहे है कि वो घर पे ही रहे यदि कभी medical emergency हो तभी घर से बाहर निकलें इसके अलावा containment zone में OPD या medical clinic नहीं खुलेंगे जबकि red zone, orange zone और grain zone में social distancing को ध्यान में रखते हुए OPD या medical clinic खुलेंगे red zone में ये activities पूरी तरीके से प्रतिबंदित रहेगी cycle रिक्षा, auto रिक्षा इनको चलने के इजाज़त नहीं होगी taxi और cab इनको भी चलने के इजाज़त नहीं होगी जिले में बस सेवा को भी चलने के इजाज़त नहीं होगी red zone में barbershop, spa और saloon ये भी पूरी तरीके से बंद रहेंगे जिनको सशर्थ अनुमती प्राप्त होगी अनुमती प्राप्त वाहनों को आवगमन की अनुमती होगी फोर वीलस में ड्राइवर के पीछे दो यात्रियों को अनुमती प्राप्त होगी टू वीलस में पीछे सवारी अलाउड नहीं होगी शहरी चेत्रों में ओध्यगिक संस्थानों को अनुमती दी गई है जिसमें जरूरी सामान की मैनुफेक्टरिंग यूनिट जैसे दवाईयां, फार्मस्यूटिकल और मेडिकल यंत्रों को अनुमती दी गई है साथ ही इने कच्चा माल उपलप्त कराने वालों को भी अनुमती दी गई है ग्रामीर इलाकों में सभी ओद्योगी किकाईयों को काम करने की अनुमती है शहरी छेत्रों में कंस्ट्रक्शन की अनुमती दी जाएगी लेकिन केवल वो कंस्ट्रक्शन साइट पर अनुमती प्राप्त होगी जहां पर वर्कर्स मौजूद हो बाहर चे किसी भी वर्कर को नहीं लाया जाएगा ग्रामीर शेत्रों में सभी प्रकार के कंस्ट्रक्शन को पूरी तरीके से अनुमती दी जाएगी एकांत और कम भीडभाड वाले स्थान पर दुकान खुल सकती है इसके अलावा मोहले की दुकाने, रेजिदेंशियल कॉम्प्लेक्स की दुकाने भी खुलेंगी ग्रामीर शेत्रों में सभी प्रकार की दुकाने खुलेंगी एकॉमर्स में केवल जरूरी सामान के लिए ही ओर्डर किये जा सकते हैं प्राइवेट ओफिसेस भी 33% स्ट्रेंग्ट के साथ खुले रहेंगे बाकी लोग वर्क फ्रम होम बेसेस पर काम करेंगे औरेंज जोन में निजी कार में केवल तीन लोगों को ही अनुमती प्राप्त होगी जिसमें एक ड्राइवर और पीछे दो सवारियां बैठ सकती हैं टैक्सी और कैब में भी ड्राइवर और दो ही यातरी चल सकेंगे जिलों के भीतर और बाहर बसे नहीं चलेंगी अनुमती प्राप्त काम काज के लिए आवाजाही को ही अनुमती प्राप्त होगी जिले के अंदर आने जाने के लिए अगर आपके पास अनुमती है तब ही आप आवाजा ही कर सकते हैं ग्रीन जोन में बसो में 50% यात्री ही सफर कर सकेंगे यानि जनपत के अंदर ही बसें चल सकती हैं एक जगह से जनपत के अंदर एक जगह से दूसरी जगह पे अगर सफर करना हो तो बसों के द्वारा 50% यात्री के साथ सफर किया जा सकता है। सैलून और जरूरी सेवाएं समान रूप से मिलती रहेंगी। सीमित गतिविदियों को छोड़ करके लगभग सभी गतिविदियों की अनुमती ग्रीन जोन में प्राप्त होगी। इसके अलावा पूरे देश में चलने वाले सामान वाले ट्रकों को या फिर कारगों को किसी प्रकार की अनुमती की आवशक्ता नहीं होगी।